आपको 30 में से 30 नंबर नहीं लाना ना आपको English में कोई PhD करना है आपको सिर्फ ऐसा स्कोर करना है कि कॉंट रिजिंग को मिला कि आपका sectional cut-off भी clear हो और overall cut-off से भी आप 15 नंबर उपर लेकर आ सको इन तीन चीजों को साथ में एक महिने ते continue करके देखो नए improvement आए English में तो बताना जरूर improvement आएगा आपके इस course में भी और आपके English में भी English की strategy इस वीडियो में मैं आपके साथ share कर रहा हूँ, इसके अगले वीडियो में मैं मैं आपके साथ quantity strategy share करूँगा, काफी सारे comments आये थे दोनों ही subject के लिए पहले मैं इसको cover कर रहा हूँ practically जो चीजे करना possible है और जो effective है वो ही मैं आपको बताऊंगा ठीक है, क्या आपको करना है यदि आप 3 महिने तक grammar की classes भी करते रहोगे न तो आपको सिर्फ 5 नंबर का paper में आना है बाकि 25 नंबर का पूरा वेटेज इन सभी topics का रहता है RC, Parajumble, Wrongly Spelt World, Word Swap ये सभी से questions आते हैं और ये सब आपके vocab और reading से cover हो जाते हैं इन में grammar का उतना काम नहीं होता ठीक है, सिर्फ reading से भी ये कर सकते हो कैसे करना है मैं आपको बदाता हूँ ये जो topics नहीं ये आपको इनको सिर्फ दिन का एक घंटा devote करना है एक घंटे की आप class देखो उससे जादा नहीं, वो भी एक से देड़ महीने में आप अपने सारे topics complete कर लो with practice, उसके बाद ना दोबारा आपको कोई class देखना है, देखो गलती क्या होती है topics यहां से देखना start किये किसी एक teacher का course और पूरा उसको last तक देखा एक महीने तक, देड़ महीने तक उसके बाद जब नहीं आ रहा है English में number फिर इसको शुरू से देखना शुरू कर दिया किसी और teacher का, किसी और platform का यह सबसे बड़ी गलती है, यह मत करो आप एक बार complete करो इनको revise करना है, तो 120 rules या फिर 100 rules of grammar से आप revise करते रहो इसकी PDF आपको टेलियोंग ग्रूप में मिल जाएगी, अपने minute डाली हुई है तो वहां से इनको revise करते रहो, बस उतनी ही requirement इनकी है, पांच question आते हैं शुरू में जब आप mocks देते हो, यदि error नहीं समझ माता है तो उसको मट टिक करो पांच question छोड़ो, लेकिन फिर भी 25 question करने के लिए है लेकिन इनको भी बनाने के लिए आपको इनकी approach सीखना पड़ेगी मैं आपको एक topic करके बताता हूँ wrongly spelled word में कुछ नहीं है यदि आपको, आपने थोड़ी बहुत आपकी basic knowledge है vocab की, तो बस आपको ये पहचानना रहते है कि वो word की spelling सही लिखी है या नहीं लिखी है, सीधे 5 question आते है नहीं, तो 4 तो आते ही है तो ये भी आपकी कैसे होगी practice reading से होगी, जब तक आप reading नहीं करोगे खुद आपका interaction words से नहीं होगा तब तक आप कोई चीज़े कैसे पता चलेगी words app में भी same चीज़े, spellings यहाँ पर correct होती ही लेकिन सही जगा पर किसी word को cite करना होता है तो ये सारे vocabs related topics है में भी आपको बहुत बार वो देखने को मिलेगी mock में यदि कोई question में है आपको एक word दिया हुआ है, ठीक है वो उसका answer होगा, लेकिन उसके अलावा जो चार option दिये रहते हैं उनका भी meaning solution में दिया रहते हैं तो आप वो पढ़ा करो जरूर से, वो word क्यों पढ़ने का बोल रहा हूँ, क्योंकि एक word जो उसका answer है वो बाकी चार से अलग होगा, तो इस तरीके से आप eliminate करना सीखोगे answers को, हर चीज में ये किया करो, phrasal verb में भी ये किया करो तो एक question से आपके 5-5 word होंगे, यदि 5 question है, तो आपको यहां से 25 जिस vocab मिलेगी, याद पूरी नहीं होगी लेकिन आपको पढ़ना जरूर है, ताकि आपको difference हमजमा है, सही और गलत शब्दों में ताकि आप next time जब question टिक करो तो थोड़ा दिमाग लगा पाओ, उन चीजों में तो ये सारे vocabs related इस तरह से question है, fillers जो one line के आते हैं वो भी आपके work app से ही होंगे और RC, कोई भी exam हो, pre का, clerk हो, PO हो, सभी में RC आता है, mains में दो या तीन-तीन RC तक आते हैं तो RC पे आपको command बनानी है, आप पहले उसकी approach को, मैंने हर topic की video बनाई हुई है, close test हो, पेरा जंबल हो या RC हो, सब के बारे मैंने video बनाई है, कि उसकी shortest approach क्या है कैसे उसको exam में approach करना चाहिए और English के section को हमें कैसे approach करना चाहिए कौन से topic पहले उठाना है, कौन से topic बाद में उठाना है, किन questions को हमें touch नहीं करना है, work app को कैसे eliminate करना है, options को, ये सारी चीज़े मैंने detail में video बनाई हुई है मैं आपको सारी video की link जो है description में दे रहा हूँ आप एक एक करके वो videos देखो आपकी उनसे बहुत help होगी, newspaper कैसे पढ़ना है, newspaper से current affairs कैसे निकालना है, static, ये भी मैंने आपको detail में बताया हुआ है, ये आप इस video में जरूर से देखना, ठीक है आर्थी पेरजंबल, match the column, ये सारे आपके जो होंगे, ये reading comprehension है, इसका मतलब आपको इनको पढ़के समझ कर फिर करना पड़ेगा यदि पेरजंबल में आपको जो 5 sentence दिया, उनका मतलब समझ में नहीं आ रहा है, तो आप उनका सही order arrange नहीं कर पाओगे आपको उसको थोड़ा comprehend करना पड़ेगा पहले तो आपको ये सीखना पड़ेगा, उसकी approach क्या है, उसको eliminate कैसे कर सकते है कौन सा sentence ऐसा है उनमें से जिनसे कभी conclusion हो ही नहीं सकता या फिर जिनसे initiation हो ही नहीं सकता जिनसे कभी parajumble start नहीं हो सकता तो ये सब basics हैं, ये approach हैं ये आप lectures देखोगे न, ये सीखोगे तो शुरू का एक महीना पूरा इनको devote करने के साथ-साथ, आप इनको भी time दो, इनको time दो, इनकी classes करो, हलाकि ये courses के part ही होते हैं, लेकिन जब कोई teacher parts of speech कराता है, तो उसी में पूरा एक महीना निकल जाता है, तो आपका time ही waste होगा और कुछ नहीं, तो मैं आपको सही approach बता रहा हूँ तो इनकी आप classes करो, साथ में reading करो, जब आप ये कर लोगे न, तो आपके mock test में number भी आने लगे हैं, क्योंकि ये सारी चीजों का weightage जादा है 25 number का weightage है, और इनको कितना भी कर लो, ये 5 number का ही weightage रहेगा ठीक है, पांच ही question error से आते हैं ठीक है, अब अपन आगे बढ़ते हैं मैं आपको बताता हूँ, ये आपको करना कैसे है, देखो मैं कुछ useful चीज़ें आपको बता रहा हूँ, workapp 24 application है, play store से download कर लेना यहां से आप reading कर सकते हैं, editorial की जो the Hindu, Indian Express Economic Times, इन में आते हैं, जो आपको article ठीक लगता है, sports related, politics related, वो आप read करो, उसमें किसी भी जैसे कोई line लिखी हुई है वहाँ पे, और किसी भी जैसे आपको इस word का मतलब नहीं समझ में है, तो आपको simply इस word पे touch कर देना है, touch करोगे आप उसका नीचे आपको meaning लिखा आ जाएगा Hindi और English दोनों में, तो इतना बढ़िया इसमें feature है, तो ये app आपके mobile में होना ही चाहिए, ठीक है, ये app होना चाहिए, उसके बाद newspaper, यदि आप रद्धी का bundle नहीं खटा करना चाहते ओ घर में, तो ऐसा newspaper आप subscribe करना, जिसको आप daily पढ़ सको easy language से आप start करो, या Indian express, या फिफे times of India, the Hindu या economic times पर जाने के आपको जरूरत नहीं है, आपको descriptive की बहुत ज़्यादा थहरी नहीं कर रहे हो, आपको basic अपनी English improve करनी है, तो ऐसी चीज रीड करो, जिससे आपको reading की habit develop हो, ठीक है, तो इसी दिए में ये चीज़े आपको suggest कर रहा हूँ, ये जल्दी से उसका conclusion आपको मिल जाएगा, तो आपको चीज़ें comprehend करने में आसानी होगी, अप में comprehension develop होगा, कि कैसे meanings बनते हैं, तो ये चीज़े आप करो reading के लिए, उसके बाद यदि इन topics को आप complete कर लेते हो, तो इनकी topic wise quizzes के आप practice guideline से कर सकते हो, PM में भी मिल जाएगी, topic wise का मुझे पता नहीं, लेकिन misleadingness quizzes तो आपको होँआ पे मिल जाएगी, और add to 247 के app पे भी आपको इनकी quizzes मिल जाएगी, लेकिन priority आप इन चीज़ों को रखो अपनी, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ, आपकी daily requirement क्या है English के लिए, सबसे पहले तो आपको 30 minutes से लेकर 45 minutes तक reading करना है, इसको आप बढ़ा सकते हो, अच्छा और जादा लगता है, novel वगरा पढ़ते हो, तो एक घंटे भी reading कर सकते हो, अच्छी ही होगी reading आपकी उससे, ठीक है, और एक घंटा आप किसी भी class को दो, चाहे वो classes in topic में से कोई सी हो, चाहे आप grammar कर रहे हो, लेकिन एक घंटे से जादा मत दो, daily दो से तीन घंटा invest करोगे, तो ये depend करते है कि आप उसमें देख क्या रहे हो, है ना, तो आप ऐसी चीज में अपना time invest करो, जहां से आपको improvement मिले, वो मिलेगा आपको reading से, या फिर English conversation सुनने से, उसके बाद मैं बताता हूँ, आपको क्या चीजे avoid करना है, देखो सबसे पहले, तो daily जो 20 words, 10-10, 15-15 words, आप diary बनाते हो, copy बनाते हो, ये बिल्कुल बंद कर दो, आज सही येदी कर रहे हो तो, कोई फाइदा नहीं होता इसका, आपने एक बाद बताओ, येदी 1000 words लिख लिए, तो उसमें से 5 words भी exam में आ गए, तो ये मतलब कितना गलत figure आपका बन रहा है, 1000 करने के बाद आपको 5 words का फाइदा मिल रहा है, तो ये चीज सही नहीं है, ठीक है, आपको क्या करना है, जो words आपको mock में मिलते हैं, या reading के दोरान आपको समझ में नहीं आते, उनको सिर्फ आप meaning देखो उनका, और उनको सिर्फ आप लिख लो, लेकिन जो daily the Hindu के 20-20 PDF आते हैं, 20 words के PDF या editorial classes में कराते हैं, वो आप मत करो, वो words difficult होते हैं, वो आपको याद रखना मुश्किल है, ठीक है, इतना time नहीं है कि आप उनको तीन बार revise करो दिन में, ठीक है, उसके बाद आप आओ, editorial की classes, देखो किसी चीज को कितना करना है न, ये बहुत ज़रूरी है, यदि आप editorial की class आज से लेकर, अगले दो महने तक देखे जा रहे हैं, आप में क्या improvement इससे आएगा, improvement यदि आपको चाहिए न, तो वो class को सिर्फ आप एक से दो हफते देखो, और उसमें ये सीखो, कि sir कैसे read करते हैं, उसको understand कैसे करते हैं, news को कैसे समझना है, ये चीज़ें उन से सीखो, उसके बाद उनको खुद implement करने की कोशिश करो, newspaper उठाओ अपना, जैसे sir read करवाते हैं, teacher read करवाते हैं, वैसे read करने की कोशिश करो, classes पे जतना depend, कम होगे, English उतनी जल्दी improve होगी, और जितना classes में बैठे रहोगे, बैठे रहोगे, जो practical result दिखना चाहिए, mock में वो नहीं दिखेगा, वो तब दिखेगा, जब खुद से practice करोगा, और English में जतनी गलतियां करो, mock में उतना अच्छा है, बस उन गलतियों से सीखते जाओ, कि यहां मैंने इस error को गलत कर दिया, तो दुबारा मुझे इसे omit नहीं करना है, यह चीज़े आपको English में करना है, उसके बाद मैं आपको कुछ चीज़ें हैं पर recommend कर रहा हूँ, sources के लिए काफी लोग पूछते हैं, तो देखो zero to hero playlist है, अड़र 247 पर बिल्कुल free है, इसको जाना सर्च कर लेना और देख लेना, यहां पर अच्छे से संतोष सर ने cover करवाई हुएं चीज़ें, जो भी बैश देखते हो ना उसको पूरा देखो, तो मैं free और paid दोनों source आपको बता रहा हूँ, paid source में निमिशा मैम है, तरुन सर है, और इनका आप unaccaddy पर देख सकते हूँ, इनके lecture जो हैं YouTube पर भी available है, और एक विशाल सर है, तो इनके भी lectures दोनों जगाँ available हैं, banking वाला और YouTube दोनों पर आप देख सकते हूँ है, ठीक हैं तो यह मैंने sources की बात कर दी, दर्वत नहीं है, सिर्फ ये देखो कि कैसे questions आते हैं, उनको approach कैसे करते हैं, और जो भी YouTube पर mains की free classes available है, उनसे भी आप अपनी mains की practice कर सकते हो, देख सकते हो कि किस तरह की questions आते हैं, जो मैंने बताए, ठीक है, और memory based papers आपको guided test book वगरा पर मिल जाएंगी, फाइल्स में और वहाँ से download करना है stories, और articles भी वहाँ पर पड़े हुए, उनको download करके daily आदा घंटा reading करना है, start करना है, उनमें जो work apps आती हैं, उनको समझना है, और लिखना है, उनके meaning ढूणना है, उसमें work apps ऐसी होती है, जिनको लिखना नहीं पड़ेगा, सिर्फ ढूण लोगे, सर्च कर लोगे, तो भी वह याद हो जाएंगे, उसके बाद दूसरा काम क्या करना है, work app 24 डाउनलोड करना है, और उससे editorial reading start करना है, जो stories नहीं करेंगे read, वो editorial read करेंगे, ठीक है, और जो stories भी कर रहे हैं, जब समझ में आने लगे, धीरे-धीरे reading की habit हो जाए, तो आप भी editorial पर आ जाना, editorial read करना start कर देना, ठीक है, पहले ही tough चीज़ से शुरू करोगे, तो जल्दी bore हो जाओगे, और give up कर दोगे, तो habit develop करने के लिए, easy चीज़ से शुरू करो, तो यह है आपकी दो priority, उसके बाद एक गंटा अपनी classes को दो, यह है third priority, इन तीन चीज़ों को साथ में, एक महीने ते continue करके देखो, नए improvement आए English में, तो बताना, ज़रूर improvement आएगा, आपके स्कूर्स में भी, और आपके English में भी, ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, अगला वीडियो आपको कौन सा चाहिए है, वैसे कॉंट पे ही में बनाऊँगा, पर आप comment में लिख देना, गुडबाई, टेक गुड केर आफ योसेल्फ,